बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अभी हम जो टॉपिक नेक्स्ट स्टार्ट कर रहे हैं that is subtraction of vector के vector को अब सब्ट्रैक्ट कैसे किया जाता है। सबसे पहले आपके पास एक कॉन्सेप्ट है vector को, क्योंकि जो vector क्वांटिटी होती है उसको हमने पढ़ा था कि that is direction को, उसकी कोई ना कोई आपके पास डायरेक्शन होती है। तो डायरेक्शन को आप आप डिफ़ाइन करते हो vector से, ठीक हो गया। अब सपोज़ आपके पास vector ए था, vector ए की डायरेक्शन थी for example towards right side पे, तो उसी vector ए की डायरेक्शन जब मैंने लेफ़्ट साइड पे कर दी तो अब इसकी मैंने ऑपोजिट डायरेक्शन कर दी, तो ये हमारे पास अब नेगेटिव ए बन गया। यानी <clears throat> डायरेक्शन के लिए ये इम्पॉर्टेंट है कि अगर आप राइट साइड की यानी कोई एक कन्वेंशन ले लेते हो पॉजिटिव, तो दूसरी जब उसी डायरेक्शन को जब आप अपोजिट करते हो तो वो नेगेटिव हो जाती है। तो सब्ट्रैक्शन ऑफ vector में हमने क्या करना है, हमारे पास वही कार्टेशियन सिस्टम मैं आपके सामने बनाता हूँ कि आपके पास एक vector ए है, उसको आपने vector बी में ऐड किया तो उसका जो रिज़ल्टेंट बना <clears throat> सॉरी उसका जो रिज़ल्टेंट बना वो आपके पास ये vector बना हेड टू टेल रूल से। इसमें आपने क्या किया, r is equals to A plus B. अब मैं आपको एक सिचुएशन देता हूँ कि vectors को सब्ट्रैक्ट कैसे करते हैं हेड टू टेल रूल से। सपोज़ आपके पास वही vector एक ए था, लेकिन अब आपने क्या किया, जो vector बी है उसकी डायरेक्शन आपने अपोजिट कर दी। तो पहले आपकी डायरेक्शन ये थी, अब डायरेक्शन ये हो गई, तो ये vector बी अब क्या हो गया, <clears throat> नेगेटिव। अपोजिट डायरेक्शन हमने कर दी तो ये नेगेटिव, तो ये पॉजिटिव था, ये नेगेटिव। तो अब इनका रिजल्टेंट कैसे बनेगा, हेड टू टेल रूल से बी को आप ए के हेड से ज्वाइन करेंगे <clears throat> तो अब ये आपके पास नेगेटिव बी है। तो अब इनका जो रिजल्टेंट बन रहा है उसकी डायरेक्शन आपकी ये आ रही है आर, तो this is R is equals to resultant, ठीक हो गया। अब इसकी वैल्यू क्या लिखेंगे, तो आपके पास वैल्यू क्या आ रही है, आर इज़ इक्वल्स टू, अब हो क्या रहा है, vector ए में vector बी बेसिकली ऐड ही हो रहा है, यानी आप vector बी को ए में ऐड ही कर रहे हो हेड टू टेल रूल से। सिर्फ क्या हुआ कि vector बी की डायरेक्शन अपोजिट हो गई, नेगेटिव साइड पे वो चला गया, तो आपने यहाँ पे माइनस लिख दिया। तो अब इसको जब आप सिंप्लीफाई करेंगे तो ये बेसिकली ए माइनस बी बन रहा है। समझ आ रही बात? तो <clears throat> सब्ट्रैक्शन ऑफ vector सेम ही होता है Addition of vector से, सिर्फ फ़र्क क्या होता है कि आप कितनी दोनों vectors में से या किसी भी vector में से की एक की डायरेक्शन आप अपोजिट कर देते हो <clears throat> यानी पहले वो पॉजिटिव था, आपने उसको सिंपली नेगेटिव कर दिया, डायरेक्शन ऑपोजिट करके पहले vector में ऐड कर देंगे तो उसको हम क्या बोलते हैं, सब्ट्रैक्शन ऑफ vector. समझ आ गई बात? वही रूल है कि आपने सिर्फ एक vector की डायरेक्शन अपोजिट करनी है, वो नेगेटिव हो जाएगा, तो जब उसको पहले vector में ऐड करेंगे तो वो साइन की वजह से सब्ट्रैक्ट हो जाता है, तो इसको बोलते हैं सब्ट्रैक्शन ऑफ vector. क्लियर हो गया। और एक और चीज़ <clears throat> जो आपके पास सॉल्ड एग्जांपल्स और असाइनमेंट के एग्जांपल्स federal board की बुक में या पिंडी रावलपिंडी बोर्ड की या punjab board की बुक में एक्सरसाइज और एग्जांपल्स हैं, उसकी मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, federal board की मैं अलग बनाऊंगा और punjab board की मैं वीडियो अलग बनाऊंगा, तो आपको इजी हो जाएगा, पूरा आपके पास एक डेटा अवेलेबल होगा, तो परेशान नहीं होना। मैं सबसे पहले आपको कॉन्सेप्ट दे रहा हूँ, फिर वीडियोस जो एक्सरसाइज की और एग्जांपल्स की होंगी वो मैं अलग-अलग से बनाऊंगा। तो ये आपके पास सिंपल एक <clears throat> सब्ट्रैक्शन ऑफ vector जो है वो आ गया कि vector को सब्ट्रैक्ट कैसे करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास है multiplication of vector by a scalar quantity, कि एक vector है उसको किसी भी एक स्केलर क्वांटिटी से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो कैसे हम करेंगे। तो अभी हम वो देखते हैं इसमें वो कैसे करना है <clears throat> कि multiplication of a vector with scalar या बाय स्केलर। स्केलर आपके पास कोई भी एक नंबर हो सकता है। Scalar is basically a number जिसकी कोई डायरेक्शन नहीं होती, two three four five up to so on, कोई भी एक नंबर है जिसकी कोई डायरेक्शन नहीं है, तो उसको आप किसी vector से मल्टीप्लाई करते हो तो उसका रिजल्ट आपके पास क्या आता है। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। सपोज़ आपके पास <clears throat> एक vector ए है, उसकी कोई एक स्पेसिफिक डायरेक्शन है, ठीक हो गया। अब आपके पास कोई एक स्केलर नंबर है, मैं कोई भी एक स्केलर है दैट इज़ टू, कोई भी एक नंबर आप ले लें रैंडमली, मैंने टू ले लिया, स्केलर नंबर है। अब इस स्केलर नंबर के साथ आपने इस vector को मल्टीप्लाई करना है, तो कैसे करेंगे? सबसे पहले आपके पास देखें क्या हो रहा है कि <clears throat> स्केलर नंबर कोई भी हो सकता है, आप कोई भी ले लें, ज़ीरो से लेकर up to plus number, positive numbers भी और नेगेटिव नंबर्स भी हो सकते हैं, तो आप कोई भी एक नंबर ले सकते हैं। तो सबसे पहले आपके पास कोई भी एक नंबर लें, फॉर एग्जांपल मैंने टू ले लिया। जब आपने <clears throat> उस स्केलर को vector ए से मल्टीप्लाई किया तो अब हो क्या रहा है कि जो vector ए का मैग्नीट्यूड था अब वो दो गुना यानी टू टाइम्स ज़्यादा हो गया। तो आपने जब vector बनाना है तो अब वो क्या होगा, इस vector से टू टाइम्स वो ज़्यादा हो गया यानी डबल हो गया। तो vector आपके पास क्या हो गया, उतनी क्वांटिटी में ज़्यादा हो गया। तो दिस इज़ योर मल्टीप्लिकेशन कि जब आप किसी भी vector को एक स्केलर से मल्टीप्लाई करते हो तो या तो उसकी जो मैग्नीट्यूड है वो डबल या ट्रिपल या जितने टाइम्स आप मल्टीप्लाई कर रहे हो उतने गुना ज़्यादा हो जाता है। <clears throat> अब इसी vector को सपोज़ vector ए है, इसी vector को मैं माइनस टू से अगर मल्टीप्लाई करूं, यानी वही स्केलर अगर मेरे पास नेगेटिव आ जाए तो नेगेटिव में क्या होगा कि आपका जो ओरिजिनल vector से आपके पास जो उसका मैग्नीट्यूड है वो तो दो गुना हो गया, टू टाइम्स आपका उससे ज़्यादा हो गया, लेकिन नेगेटिव साइन की वजह से उसकी डायरेक्शन अपोजिट हो गई। पहले वो राइट साइड पे था, वो लेफ़्ट साइड पे होगा। तो नेगेटिव स्केलर से मल्टीप्लाई करने का मतलब है कि उसका मैग्नीट्यूड तो ज़्यादा हो जाता है <clears throat> लेकिन नेगेटिव साइन होने की वजह से उसकी डायरेक्शन अपोजिट हो जाती है। और थर्ड चीज़, अगर आपके पास कोई ज़ीरो नंबर आ जाए <clears throat> ज़ीरो इंटू ए, क्योंकि ज़ीरो भी एक स्केलर है ना, तो इसको जब आप ए से मल्टीप्लाई करते हो तो zero into A is basically zero, तो this gives the null vector. Null vector जिसकी कोई ऐसा vector जिसका मैग्नीट्यूड ज़ीरो और उसकी डायरेक्शन जो है वो आर्बिट्ररी। आर्बिट्ररी का मतलब क्या है कि कोई नॉट स्पेसिफिक, कोई स्पेसिफिक डायरेक्शन नहीं है, क्योंकि वो ज़ीरो है ना, तो ज़ीरो आप जो है वो <clears throat> किसी भी डायरेक्शन में ले सकते हो, कोई भी आपके पास डायरेक्शन है, तो दैट इज़ आर्बिट्ररी डायरेक्शन। तो उसकी कोई स्पेसिफिक डायरेक्शन नहीं होती और उसका मैग्नीट्यूड ज़ीरो होता है, उसे कहते हैं नल vector. तो नल vector आपके पास जो है वो आता है किसी भी vector को ज़ीरो स्केलर से मल्टीप्लाई करने से। तो आई होप आपको vectors की मल्टीप्लिकेशन बाय स्केलर समझ आ गया होगा कि <clears throat> किसी भी एक vector को स्केलर से मल्टीप्लाई करने से क्या होता है। पॉजिटिव से करेंगे तो उसका मैग्नीट्यूड बढ़ेगा, डायरेक्शन सेम ही रहेगी। नेगेटिव से करेंगे मैग्नीट्यूड बढ़ने से बढ़ता है लेकिन डायरेक्शन अपोजिट हो जाती है क्योंकि नेगेटिव साइन मल्टीप्लाई हो रहा है। और ज़ीरो से मल्टीप्लाई करने से नल vector देता है, जिसको हम क्या कहते हैं, एक जिसकी मैग्नीट्यूड ज़ीरो होता है उसे नल vector या ज़ीरो vector भी बोला जाता है, और इसकी डायरेक्शन स्पेसिफिक नहीं होती, यानी आर्बिट्ररी होती है। <clears throat> तो ये आपके पास एक सिंपल कॉन्सेप्ट था किसी भी vector को स्केलर से मल्टीप्लाई करने का। अब एक बड़ा ही बेसिक नेक्स्ट एक हमारे पास vectors का एक बेसिक सा टॉपिक आता है, दिस इज़ पोजीशन vector, कि आपके पास पोजीशन vector क्या है और इसका मकसद क्या है। अब नाम से ज़ाहिर है कि पोजीशन vector क्या होगा, वो vector जो पोजीशन बताता है। अब किसकी पोजीशन बताता है वो मैं आपको बताता हूँ। सपोज़ आपके पास एक कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम है, एक्स और वाई एक्सिस है। अब एक्स और वाई एक्सिस के अंदर आपके पास एक पॉइंट है, ठीक हो गया। अब ये पॉइंट है, इसकी एक्स ए और बी इसकी एक्स और वाई पे वैल्यूज़ हैं, यानी एक्स पे ये ए है और वाई पे ये बी है। अब इस पॉइंट का कार्टेशियन सिस्टम के अंदर with respect to origin point क्या पोजीशन बनती है, तो ये आपको बताता है पोजीशन vector, यानी वो vector जो किसी भी एक रैंडम पॉइंट की पोजीशन बताता है विद रिस्पेक्ट टू ओरिजिन, उसको हम बोलते हैं पोजीशन vector, और इसको आर से रिप्रेजेंट करते हैं। तो आर की वैल्यू निकालने के लिए हम जो है वो <clears throat> पिथागोरन थ्योरम लगाते हैं। तो आर की वैल्यू क्या आएगी, एक्स की वैल्यू का स्क्वायर प्लस वाई की वैल्यू का स्क्वायर होल स्क्वायर रूट। इससे हमारे पास आर आ जाता है, यानी पोजीशन कि इस पॉइंट का एक्स और वाई के अंदर क्या पोजीशन बनती है, that is the position vector. ठीक हो गया <clears throat> कि पोजीशन vector आपको आई होप आपको समझ आ गई होगी कि आपके पास कोई भी एक रैंडम पॉइंट हो एक्स और वाई एक्सिस के बीच में, और उस रैंडम पॉइंट के अंदर आपने ये बताना है कि उसका with respect to origin position क्या बन रही है। तो ओरिजिन की रिस्पेक्ट से जो उसकी पोजीशन बनती है और वो जो vector हमें बताता है उसे हम क्या कहते हैं, पोजीशन vector, और उसकी वैल्यू आर से निकालते हैं। तो सपोज़ अगर एक्स वाई और जी एक्सिस तीनों के अंदर ही हमारे पास पॉइंट मौजूद हो, यानी थ्री डायमेंशंस में मौजूद हो, तो हमारे पास जो आर का फार्मूला बन जाएगा वो बन जाएगा एक्स के अंदर क्या वैल्यू है उसका स्क्वायर प्लस वाई की वैल्यू का स्क्वायर प्लस ज़ी की वैल्यू का स्क्वायर। तो यानी यहाँ पे हमारे पास उसकी ए बी और सी तीन कोऑर्डिनेट्स के अंदर वैल्यू जो है वो आ जाएगी। तो ये आपके पास सिंपल सा पोजीशन vector है। इसकी <clears throat> एग्जांपल्स और <clears throat> जो है वो मैं आपको एग्जाम्पल वाली वीडियोस वीडियो में बता दूंगा, तो <clears throat> वो लाजमी देखिएगा। वो सिर्फ उसमें सिर्फ आपके पास सॉल्व एग्जांपल्स और एक्सरसाइज के न्यूमेरिकल्स जो हैं वो होंगे। तो अब नेक्स्ट चलते हैं। हम नेक्स्ट हमारे पास जो टॉपिक है that is <clears throat> resolution of vectors. आपके पास vectors को रिजॉल्व किस तरह किया जाता है, रेजोल्यूशन ऑफ vectors. यानी आपके पास एक vector है कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम के अंदर, एक vector है, उसको आपने <clears throat> रिजॉल्व कैसे करना है, यानी एक्स और वाई एक्सिस के अंदर आपने उसको रिजॉल्व। रेजोल्यूशन का मतलब होता है उसको बेसिकली आपके पास एक vector होता है, कोई भी vector ही है वो आपका, देखिए अब ये vector एक्स और वाई एक्सिस के बीच में है, तो यानी ऑब्वियस ही बात है इस vector का कोई एक एक्स कंपोनेंट होगा और इस vector का कोई एक वाई कंपोनेंट भी होगा। तो इस एक्स और इस वाई कंपोनेंट से मिल के आपके पास जो है वो vector ए बनता है। तो vector ए निकालने का फार्मूला क्या है, ए एक्स का स्क्वायर प्लस ए वाई का स्क्वायर और स्क्वायर रूट से आपके पास vector ए आ जाता है। अब <clears throat> सपोज़ आपके पास vector गिवन है और आपने इसके एक्स और वाई कंपोनेंट्स निकालने हैं, यानी तो वो कैसे निकालेंगे। तो ये जो होता है हमारे पास, इसको बोलते हैं रेजोल्यूशन ऑफ vectors. तो रेजोल्यूशन ऑफ vector में <clears throat> अगर हेड टू टेल रूल लगाएं तो ए की वैल्यू क्या आ रही है, देखें ये वाई एक्सिस ए वाई है, तो <clears throat> हेड टू टेल रूल लगाएं तो ए की वैल्यू क्या आ रही है, ए एक्स प्लस ए वाई। और यूनिट vectors के अंदर अगर हम इसको लिखें तो vector हमारे पास क्या आ जाएगा, ए एक्स और एक्स में किस में, आई के अंदर प्लस ए वाई और ये जे के अंदर। तो हमारे पास ये हेड टू टेल रूल से <clears throat> vector को vector हमारे पास आ जाता है। लेकिन अब हमें नहीं पता कि हमारे पास एक्स ए एक्स की वैल्यू क्या है और ए वाई की वैल्यू क्या है। तो इसको कहते हैं रेजोल्यूशन ऑफ vector, यानी vectors को रिजॉल्व करना, कि vector को रिजॉल्व कैसे करना है, यानी उसको ब्रेक डाउन कैसे करना है एक्स और वाई कंपोनेंट्स में और उनकी वैल्यूज़ क्या होंगी, ये हमने कैलकुलेट करना है। <clears throat> तो आपके पास सबसे पहले एक मैं सिंपल सी ट्राइंगल बना रहा हूँ, बल्कि <clears throat> आप इसी ट्राइंगल को कंसिडर कर लें कि आपके पास एक ए एक्स <clears throat> और ए वाई है और एक आपके पास एक vector जो है वो ए बन रहा है, उसका एक एक्स कंपोनेंट और एक ए वाई कंपोनेंट है। क्लियर हो गया। तो <coughs> सॉरी, ये आपके पास <coughs> उसके दो कंपोनेंट्स आ गए। अब आपके पास तीन ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज होती हैं। एक होता है आपके पास साइन थीटा, एक होता है आपके पास कॉस थीटा, एक होता है आपके पास टैन थीटा। ठीक हो गया। तो इन तीनों से हम इसके कंपोनेंट्स की वैल्यूज़ जो है वो निकालेंगे। सबसे पहले हम आ जाते हैं जी साइन थीटा पे। <clears throat> Sine theta sum, sine theta का आपने फार्मूला पढ़ा होगा, some people have perpendicular over hypotenuse. Some people have, देखें मैं आपको बताता हूँ, some people have curly brown hair to proper brush. तो ये आपके पास एक सिंपल फार्मूला है। तो some sine theta equal to perpendicular over hypotenuse, perpendicular over hypotenuse. Perpendicular क्या है? ए वाई, और हाइपोटेन्यूज क्या है? ए vector. क्लियर है? तो <clears throat> ए, अब देखें आपने ए वाई कंपोनेंट निकालना है तो ए को यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे, इधर डिवाइड हो रहा है तो ए आपके पास यहाँ मल्टीप्लाई होके A sine of theta equals to A Y आपके पास आ गया। तो ये आपके पास क्या आ गया? वाई कंपोनेंट की value which is equals to A sine of theta, यानी ए vector का साइन ऑफ जो लेंगे उसे हम कहते हैं ए वाई। अब आते हैं जी कॉस पे। कॉस थीटा <clears throat> इस क्या होता है? Curly brown hair base by hypotenuse. तो बेस आपके पास क्या है? ए एक्स, और हाइपोटेन्यूज क्या है? Vector ए इटसेल्फ। तो <clears throat> ए एक्स की वैल्यू निकालनी है तो ए इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये आ रहा है A cos of theta is equals to A of X. तो ये आपके पास क्या आ गया? ए एक्स <clears throat> की कंपोनेंट की वैल्यू और ये ए वाई कंपोनेंट की वैल्यू आ गई। अब थर्ड है टैन। टैन थीटा कैसे आता है? <clears throat> Proper brush perpendicular over base से आपके पास टैन थीटा आ जाएगा। <coughs> तो sorry, tan theta is perpendicular over base. तो परपेंडिकुलर आपके पास ए वाई है और बेस आपके पास ए एक्स है। तो ये आपके पास टैन थीटा तब आएगा जब आपके पास ए एक्स और ए वाई की वैल्यूज़ आपको पता होंगी। तो आपने अब और थीटा की वैल्यू यहाँ से निकालनी है तो थीटा क्या हो जाएगा? Tan inverse of A Y by A X. तो देखिए आपने एक सिंपल vector ए को उसके वाई कंपोनेंट में भी रिजॉल्व कर लिया, एक्स कंपोनेंट में भी रिजॉल्व कर लिया और उससे टैन थीटा की वैल्यू भी निकाल ली। और थीटा बेसिकली आपको डायरेक्शन बता रहा होता है कि <clears throat> डायरेक्शन जो है वो कैसे आती है। और अगर आपके पास <clears throat> एक्स कंपोनेंट ऑलरेडी गिवन हो और वाई कंपोनेंट भी ऑलरेडी गिवन हो तो ए vector कैसे निकालेंगे? अगर एक्स और वाई कंपोनेंट दोनों गिवन हो तो vector A is basically A X का स्क्वायर प्लस ए वाई का square whole under root. Triangle का फॉर्मूला है, बेस का स्क्वायर plus perpendicular square is equals to hypotenuse का स्क्वायर। तो स्क्वायर जब दूसरी तरफ स्क्वायर रूट बन जाता है तो ये आपके पास दो फार्मूले आ गए। आपने एक्स कंपोनेंट कैसे निकालना, वाई कंपोनेंट कैसे निकालना है, टेन थीटा यानी डायरेक्शन एंगल कैसे निकालना है कि vector की डायरेक्शन क्या बनेगी, वो हम टेन थीटा से निकालते हैं। उसके लिए हमें ए वाई और ए एक्स पता होना चाहिए, और अगर ए एक्स और ए वाई पहले से पता हो तो vector कैसे निकालते हैं, वो हमारे पास ये फार्मूला आ जाता है। तो अगर आपके पास in case <clears throat> three, three dimension पे vector गिवन हो तो उसके लिए आपके पास <clears throat> ए vector निकालने का क्या तरीका है, ए एक्स कंपोनेंट का square plus A Y component का square plus A Z component का स्क्वायर, एक्स वाई जेड तीनों एक्सेस पे इस फार्मूले से आपके पास वैल्यू आ जाएगी। तो इस तरह आप एक vector को रिजॉल्व करते हैं उसके कंपोनेंट्स के अंदर, एक्स कंपोनेंट के अंदर, वाई कंपोनेंट के अंदर, और अगर थीटा निकालना है तो टेन थीटा से आप कैसे निकालते हैं। तो this is resolution of vectors. अब नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। <clears throat> एक बड़ा सा सिंपल सा टॉपिक है कि <coughs> अगर आपके पास rectangular components गिवन हो <clears throat> और उस rectangular component से आप जो है वो vector कैसे निकाल सकते हो, यानी addition of vector by rectangular components. अगर आपके पास vector के बजाय vector के rectangular components गिवन हो तो उससे आप कैसे जो है वो निकाल सकते हो। मैं एक सिंपल सी डायग्राम बनाता हूँ। आपके पास <clears throat> कार्टिजियन कोऑर्डिनेट सिस्टम है, ए एक्स है, ये वाई है। सपोज़ आपके पास दो vectors हैं, vector ए और हेड टू टेल रूल से यहाँ पे पास आपके पास vector बी है, सॉरी वाई नहीं, इसे vector A and vector B आपके पास दो vectors हैं। <clears throat> इसके ऊपर मैं एरो हेड लगा देता हूँ और <clears throat> और इनसे एक रिजल्टेंट बन रहा है आर, ये रिजल्टेंट बन रहा है आर vector. क्लियर है? तो अब आपने क्या करना है कि अब सिंपल तो फार्मूला आपके पास ये है कि आपने क्या किया, ए का <clears throat> प्लस बी किया तो आपके पास रिजल्टेंट आ गया। लेकिन अगर आपके पास ए और बी ना गिवन हो, ए और बी के एक्स और वाई कंपोनेंट्स गिवन हो, तो तब कैसे निकालेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। अब ये vector ए है तो vector ए का आपके पास ये बन रहा है ए एक्स कंपोनेंट, ये आपके पास बनेगा ए वाई कंपोनेंट। इसी तरह vector बी का ये बी एक्स कंपोनेंट और ये बी वाई कंपोनेंट बनेगा। और जो ये रिजल्टेंट vector है इसका भी मैं यहाँ पे अलग से बना देता हूँ। ये हमारे पास रिजल्टेंट का आर एक्स बन रहा है और यहाँ से यहाँ तक रिजल्टेंट का आर वाई बन रहा है। अगर आप गौर से देखें <clears throat> तो अगर मैं रिजल्टेंट का एक्स कंपोनेंट निकालूं, ठीक है, अगर रिजल्टेंट का जो एक्स है यहाँ से यहाँ तक वो मेरे पास कैसे डिफ़ाइन हो रहा है, अगर आप गौर से देखें तो आपके पास रिजल्टेंट आर एक्स की वैल्यू इक्वल है A x plus B x के वैल्यू के। देखें <clears throat> यहाँ से यहाँ तक ए एक्स है और यहाँ से यहाँ तक बी एक्स है, तो इन दोनों को ऐड करके टोटल आर एक्स बन रहा है। तो आर एक्स की वैल्यू क्या आ रही है, A x plus B x की इक्वल। इसी तरह अगर आप गौर से देखें तो आर वाई की जो वैल्यू है <clears throat> ये पूरा आर वाई है, ये इक्वल आ रहा है A Y plus B Y के, यानी ए वाई के अंदर बी वाई ऐड करें तो आर वाई vector बन रहा है। तो हमारे पास आर वाई क्या आ रहा है, A Y plus B Y, यानी दोनों के वाई कंपोनेंट्स को ऐड किया तो आर वाई बना और दोनों के एक्स कंपोनेंट्स को बना तो दोनों के रिजल्टेंट का एक्स कंपोनेंट आपके पास बन गया। तो अब टोटल जो रिजल्टेंट है आर, वो रिजल्टेंट हमारे पास क्या है, इनके ऊपर एरो हेड्स लगाने लाजमी है क्योंकि ये vectors हैं। टोटल रिजल्टेंट क्या बनता है हमारे पास, उसका आर एक्स कंपोनेंट और आर वाई कंपोनेंट अगर हम ऐड कर दें तो इसके अंदर वैल्यूज़ पुट कर देते हैं। आर एक्स की वैल्यू क्या है, A x plus B x, और एक्स एक्सिस पे है तो ये आई हो जाएगा, आई कंपोनेंट बन रहा है, प्लस <clears throat> आर वाई क्या है हमारे पास, A Y plus B Y, और ये इसका वाई कंपोनेंट यानी जे कंपोनेंट इसका बन जाएगा। क्लियर है? तो ये आपके पास सिंपल आ गया रिजल्टेंट का विद रिस्पेक्ट टू उसके कंपोनेंट्स को अगर हम ऐड करें तो। <clears throat> अब आपके पास अगर इसका मैग्नीट्यूड निकालना है, मैग्नीट्यूड की वैल्यू क्या होती है, आर रिजल्ट vector का मैग्नीट्यूड क्या vector होगा, आर एक्स का स्क्वायर प्लस आर वाई का स्क्वायर और इसका स्क्वायर रूट ले लेंगे तो हमारे पास मैग्नीट्यूड आ जाएगा। अब इसके अंदर आप वैल्यूज़ अगर पुट करें तो आपके पास क्या आ रहा है, <clears throat> वैल्यूज़ मैं दूसरे मार्कर से कर देता हूँ। आर एक्स की वैल्यू क्या थी, ए एक्स और <clears throat> B x, A x plus B x का square plus A Y plus B Y R Y की वैल्यू का स्क्वायर। तो ये आपके पास टोटल आर का <clears throat> मैग्नीट्यूड की वैल्यू आ गई। अब आपने अभी रेजोल्यूशन में पढ़ा है कि tan थीटा से आप एंगल निकालते हैं तो theta is equals to tan inverse अगर आप करें तो tan इनवर्स में क्या होता है, A sorry R Y plus R X, Y component divided by X component से आपके पास थीटा आ जाता है। तो थीटा इसमें वैल्यूज़ पुट कर दें, tan इनवर्स आर वाई की वैल्यू क्या है हमारे पास, A Y plus B Y, और आर एक्स की वैल्यू क्या है, A x plus B x. तो इस तरह आपके पास अगर कंपोनेंट्स गिवन हो और कंपोनेंट्स के थ्रू आपको vector की एडिशन करनी हो तो वो आप इस तरह कर सकते हैं कि उसके एक्स और वाई कंपोनेंट्स को अलग-अलग करके और फार्मूलाज में पुट करते जाएंगे तो आपके पास आंसर्स आते जाएंगे। क्लियर हो गया?
और अगर आपके पास <clears throat> तीन डायमेंशंस में है तो हमारे पास जो फार्मूलाज बनेंगे सिर्फ उसमें क्या आ जाएगा, third component that is C, A B and C आ जाएगा। तो यानी इसमें भी यहाँ पे प्लस सी एक्स, यहाँ पे सी वाई आ जाएगा, क्लियर है। यहाँ पे भी सी एक्स, यहाँ पे भी सी वाई, यहाँ पे भी सी एक्स, यहाँ पे भी सी वाई, यहाँ पे भी सी एक्स, यहाँ पे भी सी वाई। तो यानी आपके पास एक एडिशनल कंपोनेंट ऐड और सब्ट्रैक्ट हो जाता है, तो हमारे पास थ्री डायमेंशन में उसका फार्मूला जो है वो बन जाता है। तो <clears throat> आपके पास ये यहाँ और इस फार्मूले से आपके पास एंगल डिटरमिन कर लेते हैं आप कि एंगल को कैसे जो है वो सॉल्व किया जाता है। तो आई होप आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा कि <clears throat> हम रिजल्टेंट की वैल्यूज़ को एंगल जो है वो कैसे लेते हैं। अब एक और चीज़ जो लास्ट चीज़ है हमारे पास छोटी सी इस टॉपिक से रिलेटेड, वो क्या है कि हमारे पास अब एंगल थीटा तो आ गया कि हमने tan इनवर्स लगा के थीटा की वैल्यू जो है वो कैलकुलेट तो कर ली, लेकिन उस थीटा की वैल्यू को पता कैसे चलेगा कि वो किस क्वाड्रेंट में है और कैसे है। <clears throat> देखें आपके पास थीटा का वैल्यू क्या है, tan inverse of R Y by R X. अब आर वाई और आर एक्स के साइंस पे डिपेंड करता है कि वो किस क्वाड्रेंट में लाई कर रहा होगा। देखें आपके पास चार क्वाड्रेंट्स होते हैं, इधर एक्स पॉजिटिव, यहाँ पे वाई पॉजिटिव, इधर एक्स नेगेटिव, इधर वाई नेगेटिव। अब फॉर एग्जांपल अगर आर वाई भी पॉजिटिव है, आर एक्स भी पॉजिटिव है, तो हमारे पास एक्स और वाई दोनों पॉजिटिव थे, तो हमारे पास ये यहाँ पे आर रिजल्टेंट बनेगा और उसका ये जो थीटा बनेगा वो हमारे पास फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर बनेगा। तो this is your first quadrant, clear है। अगर आपके पास <clears throat> आर वाई पॉजिटिव हो और आर एक्स नेगेटिव आ जाए तो फिर आपका देखें आर वाई पॉजिटिव और एक्स नेगेटिव हमारे पास सेकंड क्वाड्रेंट बन रहा है, ये वाला सेकंड क्वाड्रेंट बन रहा है। तो इसका जो थीटा होगा वो बेसिकली कौन सा आपने कैलकुलेट करना है, ये वाला आपके पास थीटा आया, लेकिन आप जो थीटा की वैल्यू निकालते हो वो with respect to positive X axis निकालते हो, तो आप यहाँ से एंगल निकालोगे तो ये कैसे निकलेगा, आप देखें टोटल एंगल आपके पास यहाँ से यहाँ तक 180 डिग्रीज है, तो 180 डिग्रीज में से अगर आप इस पूरे में से ये माइनस कर दें तो आपके पास ये एंगल आ जाता है ग्रीन वाला। तो आपके 180 माइनस थीटा किया तो आपके पास आप थीटा आर आ गया इस केस में, अगर आपके पास क्वाड्रेंट ये वाला बन रहा हुआ। क्लियर हो गया। तो ये आपके पास <clears throat> एंगल जो है वो आ गया। थर्ड केस में अगर आपके पास एक्स भी नेगेटिव आ जाए और वाई भी नेगेटिव आ जाए तो आपका vector यहाँ बनेगा आर, और आपने जो एंगल निकालना है <clears throat> और उसका जो थीटा आपने कैलकुलेट किया है वो ये वाला बन रहा है, लेकिन आपने angle with respect to positive X axis निकालना होता है तो वो क्यों कौन सा बनेगा, वो यहाँ से लेकर यहाँ तक ये वाला एंगल आपका बनना चाहिए। तो अब वो कैसे निकलेगा, अब आप देखें यहाँ से यहाँ तक टोटल कितना 180 बन रहा है, तो <clears throat> 180 में प्लस ये थीटा ऐड करेंगे तो हमारे पास 180 प्लस थीटा ऐड करेंगे तो हमारे पास थीटा आर आ जाएगा जब एक्स और वाई दोनों नेगेटिव आपके पास आएंगे। और अगर फोर्थ क्वाड्रेंट में एक्स पॉजिटिव और वाई नेगेटिव हो तो आर यहाँ से बनेगा। तो अब आपने क्या करना है, ये एंगल थीटा निकालना है। <clears throat> तो ये टोटल यहाँ से यहाँ तक 360 बनता है और 360 में से आपने माइनस कर देना है थीटा, <clears throat> तो आपके पास <clears throat> थीटा आर आ जाएगा। तो आपने <clears throat> जो थीटा निकालना है वो डिपेंड करता है कि वाई कंपोनेंट पॉजिटिव नेगेटिव है या एक्स कंपोनेंट पॉजिटिव नेगेटिव है, उस हिसाब से कोऑर्डिनेट सेलेक्ट करके आप जो है वो एंगल निकाल सकते हैं। तो <clears throat> यहाँ तक अब इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम जो है वो इसकी डॉट एंड क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे, तो हमारे साथ रहिएगा। टिल नेक्स्ट वीडियो, अल्लाह हाफिज़।